नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey हिंदी चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। सबसे पहले आप सबको नव वर्ष की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। नया साल शुरू हो रहा है और बहुत सारे छात्रों की यह मांग थी कि मैं C U E T P G Hindi exam के लिए कुछ लेक्चर्स लेकर आऊँ, पूरा सिलेबस कंप्लीट करूँ ताकि वे देश के प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय में एडमिशन ले सकें। तो यह इस तरह का मेरा पहला लेक्चर है, क्योंकि इसके पहले मैं हमेशा डिस्क्रिप्टिव लेक्चर ही लेकर आ रहा था आप लोगों के लिए, जिसे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार किया, बहुत ज़्यादा पसंद किया और देखा और अच्छे अंक भी अर्जित किए। तो मैं यह प्रयास करूंगा कि जो भी छात्र मेरे इन लेक्चर्स तक पहुंच सकें उन सबका C U E T P G Hindi में एडमिशन हो जाए। इसलिए आज से मैं नया लेक्चर का ये सीरीज शुरू कर रहा हूँ। आज हम पढ़ेंगे हिंदी की प्रमुख पत्र पत्रिकाएं, जो कि हिंदी साहित्य के अंतर्गत आएगा, क्योंकि आपको मालूम है कि हिंदी के जितने भी साहित्यकार हुए हैं, बड़े साहित्यकार, वे किसी न किसी पत्र पत्रिका के, समाचार पत्र के, पत्रिकाओं के संपादक रहे हैं। तो यहाँ पहले मैं हिंदी साहित्य की कुछ चुनिंदा किताबों के संबंध में यहाँ पर चर्चा करूंगा ऑब्जेक्टिव रूप में। उसके बाद हिंदी की जो प्रमुख पत्र पत्रिकाएं हैं उनसे किस तरह के प्रश्न आ सकते हैं, इस पर हम चर्चा करेंगे ऑब्जेक्टिव रूप में। तो जैसे कि एग्जाम की प्रकृति आपको पता है, पचहत्तर प्रश्न आएंगे और इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगा, इसलिए आपको बहुत ही ध्यान से इसकी तैयारी करनी है और अच्छे अंक अर्जित करने हैं। तो आज हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य के इतिहास की कुछ प्रमुख किताबें और हिंदी की कुछ प्रमुख पत्र पत्रिकाओं के बारे में वस्तुनिष्ठ प्रश्न। सबसे पहला प्रश्न है आज का, चूंकि यह मेरा पहला प्रयास है तो हो सकता है कि आप लोगों को कुछ कमी लगे, लेकिन चूंकि यह मेरा पहला लेक्चर है तो बाद में आप लोगों को बहुत अच्छे लेक्चर्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि मेरा डिस्क्रिप्टिव लेक्चर आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, वैसे चूंकि यह मेरा पहला प्रयास है नए साल में, मेरा यह पहला लेक्चर है, तो हो सकता है कि आप लोगों को कुछ कमी महसूस हो, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं कि मैं क्या बेहतर कर सकता हूं। सबसे जो पहला प्रश्न है वह है हिंदी साहित्य के इतिहास से। साहित्य का इतिहास जनता की चित्तवृत्ति का इतिहास है, यह कथन किसका है? तो यहां पर हमारे पास चार विकल्प हैं, डॉक्टर रामकुमार वर्मा, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त और आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो आप बार बार आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास को पढ़ते होंगे और यदि नहीं पढ़ा होगा तो आप लोग जरूर पढ़ें। आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, हिंदी साहित्य के इतिहास में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जब काल विभाजन किया है वहां पर शुरू में ही लिखा है, जबकि किसी भी हिंदी साहित्य का इतिहास वहां की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, है ना। किसी भी देश का साहित्य का इतिहास वहां की जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है। ये सेंटेंस उन्होंने चालू किया है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो गया? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो ये इसका उत्तर हो गया, आचार्य रामचंद्र शुक्ल।
इसके बाद इतिहास के प्रति भारतीय दृष्टिकोण किस प्रकार का रहा है। इतिहास का जो दर्शन होता है, जो दृष्टिकोण होता है, वह हिंदी साहित्य के इतिहास के प्रति भारत का दृष्टिकोण कैसा रहा है। पहला ऑप्शन है आदर्शमूलक एवं अध्यात्मवादी, दूसरा है वस्तुपरक, तीसरा है तथ्यपरक और चौथा है सत्यवादी। तो हिंदी साहित्य के जब इतिहास दर्शन को आप पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि हिंदी साहित्य के इतिहास के प्रति भारतीय दृष्टिकोण, मतलब इतिहास के प्रति जो भारतीय दृष्टिकोण है वह कैसा रहा है, आदर्शमूलक एवं अध्यात्मवादी रहा है। तो आपको डिटेल में पढ़ना है, ये सारे प्रश्न परीक्षा में आ सकते हैं क्योंकि हिंदी साहित्य के प्रश्न बहुत सारे बनते हैं, इसका कोई लिमिटेशन नहीं होता है, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर रहना चाहिए। इसके बाद है हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन है। हिंदी साहित्य के इतिहास की यह किताब है, हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन है, ये जो तीसरा प्रश्न है। डॉक्टर नगेंद्र, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, राहुल सांकृत्यायन और आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। तो आपको मालूम है कि यह जो किताब है हिंदी साहित्य की भूमिका उन्नीस सौ चालीस में प्रकाशित हुई थी और इसके लेखक हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो ये आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी इसके लेखक हो गए। इसके बाद चौथा प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किसने किया? पहला ऑप्शन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, दूसरा ऑप्शन है जॉर्ज ग्रियर्सन, तीसरा ऑप्शन है गारसा दतासी और चौथा ऑप्शन है शिव सिंह सेंगर। तो आप लोग बार बार पढ़ते होंगे हिंदी साहित्य के इतिहास में कि हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का सबसे पहला प्रयास एक फ्रेंच विद्वान गारसा दतासी ने अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में किया था और इस किताब का ना, नाम था इस्तवार दा लिटरेचर एंदुए हिंदुस्तानी, फ्रांसीसी नाम है। तो हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किसने किया है? गारसा दतासी ने किया है, जो एक फ्रांसीसी विद्वान थे और यह फ्रेंच भाषा में लिखा गया है। इसके बाद जो पांचवा प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ का क्या नाम है? हिंदी साहित्य का सर्वाधिक प्रतिष्ठित और सर्वाधिक महत्वपूर्ण ग्रंथ है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। इसका नाम क्या है? पहला विकल्प है हिंदी साहित्य का इतिहास, दूसरा विकल्प है हिंदी साहित्य का अतीत, तीसरा विकल्प है रस मीमांसा और चौथा है हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। तो आपको मालूम है कि हिंदी साहित्य आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ का नाम है हिंदी साहित्य का इतिहास, जो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। तो ये ऑप्शन हमारा सही है। तो चूंकि यह मेरा पहला प्रयास है तो हो सकता है लग रहा है आप लोग कोई फास्ट हो रहा, कुछ कमी होगी, तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में लेके जरूर बताइएगा, ताकि भविष्य में जो मेरे एपिसोड्स आएंगे वे ज्यादा मैच्योर एपिसोड्स आएंगे आपके पास। इनमें से असत्य कथन कौन सा है, कौन सा कथन गलत है? शुक्ल जी का इतिहास ग्रंथ सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ। गारसा दतासी दूसरा विकल्प है, गारसा दतासी हिंदी साहित्य के इतिहास के प्रथम लेखक हैं।
तीसरा है शिव सिंह सरोज में लगभग एक हजार कवियों का विवरण है। और चौथा है हिंदी साहित्य का आदिकाल डॉक्टर नगेंद्र की रचना है। तो आपको देखना है इसमें असत्य कथन कौन सा है। पहला है शुक्ल जी के इतिहास ग्रंथ सन उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था, बिल्कुल सही है। गार्सा दत्तासी हिंदी साहित्य के इतिहास के प्रथम लेखक हैं, यह भी पूरा सही है। शिव सिंह सरोज में लगभग एक हजार कवियों का विवरण है, यह भी पूरी तरह सही है। और हिंदी साहित्य का आदिकाल डॉक्टर नगेंद्र की रचना है, यह पूरी तरह से गलत है, क्योंकि हिंदी साहित्य के आदिकाल के लेखक हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये ध्यान में रखिएगा। इसके बाद सातवां जो प्रश्न है वह है इनमें से अशुद्ध जोड़ा छाटिए, कौन सा गलत है कौन सा जोड़ा सही नहीं है। पहला है राजस्थानी भाषा और साहित्य के लेखक हैं मोतीलाल मेनारिया। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास के लेखक हैं डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त। हिंदी साहित्य का सरल इतिहास के लेखक हैं सर जॉर्ज ग्रियर्सन और शिव सिंह सरोज के लेखक हैं शिव सिंह सेंगर। तो पहला ऑप्शन है पूरी तरह सही है, राजस्थानी भाषा और साहित्य के जो लेखक हैं वे विद्वान मोतीलाल मेनारिया जी हैं। हिंदी साहित्य के वैज्ञानिक इतिहास के लेखक डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त हैं, यह भी सही है। लेकिन हिंदी साहित्य का सरल इतिहास लिखा है विश्वनाथ त्रिपाठी जी ने, तो यह पूरी तरह से गलत है। तो ये जो हमारा ऑप्शन है यह असत्य है या गलत है, अशुद्ध है। और शिव सिंह सरोज शिव सिंह सेंगर की रचना है, तो यह पूरी तरह से सही है। अब हिंदी साहित्य के सर्वप्रथम इतिहास ग्रंथ का रचना काल क्या है? हिंदी साहित्य के इतिहास में सर्वप्रथम को लिखने का सबसे पहला प्रयास किया था गार्सा दत्तासी जी ने, और कब किया था यह हमको देखना है। अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, सत्रह सौ पचास ईस्वी में, अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में? तो इसका उत्तर है अठारह सौ उनतालीस ईस्वी। इसका उत्तर है अठारह सौ उनतालीस ईस्वी। गार्सा दत्तासी ने इस्तवार दला लिटरेचर ए हिंदुस्तानी यह ग्रंथ हिंदी साहित्य के इतिहास फ्रेंच भाषा में अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में लिखा था। इसके बाद नवा प्रश्न, अभी ऊपर तो मैं आपका उत्तर बता ही चुका हूं इसका। हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किस भाषा में लिखा गया? हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किस भाषा में लिखा गया था? अंग्रेजी में, हिंदी में, उर्दू में, फ्रेंच में। तो इसका उत्तर हो गया फ्रेंच। तो ये सारी बातों को आपको मैं बता रहा हूं कि आपको पढ़ना कैसे है, किस प्रकार से आपको पढ़ना है, ताकि आपके सभी प्रश्न बने। आपको डीप स्टडी करनी है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव वाले क्वेश्चन में आपको बहुत ही गहराई से अध्ययन करना होता है। उस इतिहास ग्रंथ का नाम क्या है जिसमें लगभग पांच हजार कवियों का विवरण संकलित है? दसवां क्वेश्चन, दसवां है। पहला है मिश्र बंधु विनोद, शिव सिंह सरोज, हिंदी साहित्य का अतीत और हिंदी साहित्य का इतिहास। तो इसमें जो मिश्र बंधु विनोद है, जो पहला ऑप्शन है, यह ऑप्शन सही है, क्योंकि मिश्र बंधु विनोद में लगभग पांच हजार कवियों का विवरण दिया गया है।
इसके बाद जो ग्यारहवां प्रश्न है, हिंदी वीर काव्य के रचयिता कौन है? हिंदी वीर काव्य नाम की एक किताब है, इसके रचयिता कौन है? रामनरेश त्रिपाठी जी हैं कि आचार्य चतुरसेन जी हैं कि टीकम सिंह जी हैं कि रामविलास शर्मा जी हैं? ये स्पेलिंग मिस्टेक है, रामविलास शर्मा। तो इसका उत्तर है टीकम सिंह। इसका उत्तर क्या है? टीकम सिंह हिंदी वीर काव्य के रचयिता हैं। तो रैंडम क्वेश्चन मैंने कुछ लिया हुआ है, तो इस तरह आपको तैयारी करने की एक दिशा मिल जाती है। ठीक है, ग्यारहवां टीकम सिंह। इसके बाद नागरी प्रचारणी सभा काशी द्वारा प्रकाशित हिंदी साहित्य के बृहत इतिहास के कुल कितने खंड हैं? बारह खंड हैं कि अठारह खंड है कि पंद्रह खंड है कि दस खंड है? तो नागरी प्रचारणी सभा ने एक बहुत बृहद हिंदी साहित्य का इतिहास प्रकाशित किया है, इसमें कुल अठारह खंड है। ये आपको ध्यान में रखना कितने खंड है, कुल अठारह खंड है इसमें नागरी प्रचारणी सभा की किताब में। इसके बाद हमारा जो अगला प्रश्न है, नागरी प्रचारणी सभा काशी द्वारा प्रकाशित हिंदी साहित्य के बृहत इतिहास के छठे खंड छठवें खंड रीतिकाल के संपादक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं कि डॉक्टर नगेंद्र हैं कि डॉक्टर नामवर सिंह हैं? तो इसका उत्तर है रीतिकाल के संपादक कौन है? डॉक्टर नगेंद्र हैं। रीतिकाल के संपादक कौन है? डॉक्टर नगेंद्र। इसके बाद जो चौदहवां प्रश्न है, कविता कौमुदी के रचयिता कौन है? तो कविता कौमुदी के रचयिता श्याम सुंदर दास जी हैं कि रसखान हैं कि सूर्यकांत शास्त्री हैं कि राम नरेश त्रिपाठी हैं? तो कवि जो कविता कौमुदी है जो लोक जो भाषा होती है उस तरह से रची गई है, इसके जो रचयिता हैं राम नरेश त्रिपाठी जी हैं। ये इसका उत्तर है। तो इस तरह आपको धीरे धीरे पढ़ते हुए आपको आइडिया हो जाएगा कि कैसे आपको तैयारी करनी है। हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन, यह भी हिंदी साहित्य के इतिहास का ग्रंथ है। हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन, इस ग्रंथ के लेखक कौन है? विजयेंद्र स्नातक हैं कि डॉक्टर नलिन विलोचन शर्मा है कि डॉक्टर नामवर सिंह है कि डॉक्टर विनय मोहन है? तो इसका उत्तर है डॉक्टर नलिन विलोचन शर्मा। इसके क्या कौन है लेखक? डॉक्टर नलिन विलोचन शर्मा इसके लेखक हैं। इसके बाद इनमें से कौन सी पुस्तक आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? हिंदी साहित्य की भूमिका, रीति काव्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल और हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास। तो आपको मालूम है कि हिंदी साहित्य की भूमिका आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखी है, रीति काव्य की भूमिका लिखी है डॉक्टर नगेंद्र ने। तो ये जो है सोलह का उत्तर क्या हो गया? बी हो गया। रीति काव्य की भूमिका किसने लिखी है? डॉक्टर नगेंद्र ने लिखी है। इसके बाद सत्रहवां प्रश्न बहुत ही सरल है, कवि वचन सुधा के संपादक का नाम बताइए। बालकृष्ण भट्ट, देवकी नंदन खत्री, भारतेंदु हरिश्चंद्र और मुंशी प्रेमचंद। तो आपको मालूम है कि इसके संपादक कौन है कवि वचन सुधा के? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी इसके संपादक हैं। तो इस तरह से आपको अपनी तैयारी को अंजाम देना है, ठीक है। इसके बाद पंडित बालकृष्ण भट्ट, पंडित बालकृष्ण भट्ट किस पत्र के संपादक थे? ब्राह्मण, हिंदी प्रदीप, मर्यादा और सुधा।
तो पंडित बालकृष्ण भट्ट हिंदी प्रदीप के संपादक थे। तो अभी आपको इसकी तैयारी करते समय पत्र पत्रिकाओं को यह ध्यान में रखना है कि कौन सी पत्रिका कब प्रकाशित हो रही थी, पहली बार कब प्रकाशित हुई, कहां से प्रकाशित हो रही थी, उसके संपादक कौन है। मतलब पत्रिका, उसका स्थान, उसके संपादक और प्रकाशन काल, इन सभी चीजों को आपको अच्छे से याद कर लेना है। इसके बाद प्रजा हितैषी उन्नीसवां जो प्रश्न है, उन्नीसवां प्रश्न है, प्रजा हितैषी साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन कहां से होता था? कानपुर से कि बरेली से कि उज्जैन से कि आगरा से? तो इसका प्रकाशन होता था आगरा से, आगरा से इसका प्रकाशन हो रहा था। इसके बाद उदंत मार्तंड का प्रकाशन कहां से होता था? उदंत मार्तंड जो है हिंदी की पहली पहला समाचार पत्र है। उदंत मार्तंड को माना जाता है कि हिंदी का पहला समाचार पत्र है। इसका प्रकाशन कहां से होता है, कहां से होता था? काशी से कि दिल्ली से कि कलकत्ता से कि इंदौर से? तो इसका प्रकाशन होता था कलकत्ता से। उदंत मार्तंड मार्तंड जो पत्रिका है, इसकी इसका समाचार पत्र है, इसका प्रकाशन होता था कलकत्ता से। इसके बाद ब्राह्मण पत्र के संपादक कौन थे? ब्राह्मण नाम की एक पत्रिका थी, समाचार पत्र था, इसका संपादक कौन थे? पंडित प्रताप नारायण मिश्र, गणेश शंकर विद्यार्थी, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी और पंडित बालकृष्ण भट्ट। तो ब्राह्मण पत्र के संपादक कौन थे? पंडित प्रताप नारायण मिश्र। तो आप किसी भी चीज को इग्नोर ना करें। अगर आप कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे यू जी सी नेट की या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर की या फिर सीयूईटी पीजी एग्जाम की, सभी बातों को आपको याद रखना है, क्योंकि हिंदी का सिलेबस बहुत बड़ा होता है, बहुत सारे प्रश्न तैयार होते हैं, तो आपको डीप स्टडी करनी है। और मैं आपको सिर्फ एक दिशा देने का प्रयास कर रहा हूं ताकि आपको तैयारी का एक दिशा मिल सके, और कुछ क्वेश्चन तो इसमें से आपके परीक्षा में आ ही जाएंगे। इसके बाद बाईसवां जो प्रश्न है वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब कब से प्रारंभ हुआ? सरस्वती पत्रिका बहुत ही महत्वपूर्ण पत्रिका है, प्राय इससे संबंधित प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। सन उन्नीस सौ ईस्वी, उन्नीस सौ तीन ईस्वी, उन्नीस सौ दस ईस्वी और अठारह सौ नब्बे ईस्वी। तो सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब चालू हुआ था? उन्नीस सौ ईस्वी में। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन शुरू हुआ था उन्नीस सौ ईस्वी में, और इसके जो पहले संपादक थे वे थे चिंतामणि घोष। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन शुरू हुआ था उन्नीस सौ ईस्वी में और इसके जो पहले संपादक थे वे थे चिंतामणि घोष। इसके बाद जो तेईसवां प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे लिए, सरस्वती पत्रिका के यशस्वी संपादक का नाम क्या है? मुंशी प्रेमचंद, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की माधवराव सप्रे। आपको मालूम है कि सरस्वती पत्रिका के सर्वाधिक महत्वपूर्ण और यशस्वी संपादक हैं आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, और इन्होंने उन्नीस सौ तीन ईस्वी में इसका संपादन करना शुरू किया था। उन्नीस सौ तीन ईस्वी में ये पहले संपादक नहीं थे और इन्होंने हिंदी को मतलब परिमार्जित किया, परिनिष्ठित किया। इसके बाद चौबीसवां जो प्रश्न है, गणेश शंकर विद्यार्थी कानपुर से कौन सा पत्र निकालते थे? यहां पत्र से मतलब समाचार पत्र है। तो ब्राह्मण, हिंदी प्रदीप, प्रताप या फिर माधुरी। तो गणेश शंकर विद्यार्थी कौन सा निकालते थे? प्रताप करके जो समाचार समाचार पत्र है वो निकालते थे, प्रताप। चौबीसवां का उत्तर है प्रताप। और पच्चीसवां जो है, दुलारे राव भार्गव के संपादकत्व में कौन सी पत्रिका लखनऊ से निकलती थी? पहला ऑप्शन है सुधा, दूसरा है माधुरी, तीसरा प्रभा है, चौथा है इंदु। तो इसका उत्तर है माधुरी, माधुरी पत्रिका। ये जो माधुरी है, दुलारे राव भार्गव जी इसके संपादक थे और यह लखनऊ से निकलती थी। इसके बाद धार्मिक, हिंदी का धार्मिक मासिक पत्र कौन है? यह सब प्राय आपके घरों में आता होगा। हिंदी का धार्मिक मासिक पत्र कौन सा है? वर्तमान साहित्य, कल्याण, सरस्वती, विश्वामित्र। आपके घरों में ही आता होगा, आप तुरंत जान गए होंगे कि यह कल्याण है। कल्याण नाम की जो पत्रिका है जो गोरखपुर से प्रकाशित होती है। यहाँ पर सत्ताईसवां जो प्रश्न है वह है, कल्याण का प्रकाशन किस नगर से होता है? बनारस से, इलाहाबाद से, लखनऊ से, गोरखपुर से। तो इसका प्रकाशन कहां से होता है? गोरखपुर से होता है। तो कल्याण जो पत्रिका है इसका प्रकाशन कहां से होता है? गोरखपुर से होता है। विशाल भारत के संपादक कौन थे? गोपाल प्रसाद चतुर्वेदी, बनारसी दास चतुर्वेदी, राम गोपाल चतुर्वेदी और राजेश्वर प्रसाद चतुर्वेदी। तो विशाल भारत के संपादक थे बनारसी दास चतुर्वेदी। तो ये आपको ध्यान में रखना है। उनतीसवां, विशाल भारत में किस रचनाकार के साहित्य को घासलेटी साहित्य कहा जाता था? घासलेटी साहित्य मतलब वैल्यूलेस, इसका कोई वैल्यू नहीं है। तो विशाल भारत में किस रचनाकार के साहित्य को घासलेटी साहित्य कहा जाता था? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, मुंशी प्रेमचंद, उपेंद्र नाथ अश्क अथवा पांडे बेचन शर्मा उग्र। इसका उत्तर है उत्तर है पांडे बेचन शर्मा उग्र। कभी कभी उग्र जी का पूरा नाम भी पूछा जाता है। इनका पूरा नाम है पांडे बेचन बेचन शर्मा उग्र। तीसवां, निराला ने इनमें से किस पत्रिका का संपादन किया? माधुरी, इसके बाद सुधा, चांद या फिर इंदु। इसका उत्तर है सुधा। सुधा नामक पत्रिका का इन्होंने संपादन किया। आगरा से निकलने वाले साहित्य संदेश के संपादक कौन थे? साहित्य संदेश डॉक्टर रामविलास शर्मा, अज्ञेय, बाबू गुलाब राय और डॉक्टर रांगे राघव। इसका उत्तर है बाबू गुलाब राय। साहित्य संदेश के संपादक थे, आगरा से निकलने वाली पत्रिका के संपादक कौन थे? बाबू गुलाब राय। इनमें से कौन सा योग्य सुमेलित नहीं है? सुमेलित मतलब सही नहीं है। <clears throat> बत्तीसवां कौन सा सही नहीं है? प्रभा कानपुर, सुधा लखनऊ, मतवाला पटना, विशाल भारत कलकत्ता। प्रभा कानपुर सही है, सुधा लखनऊ भी सही है, लेकिन मतवाला जो है यह कहां से निकलती थी? कलकत्ता से निकलती थी। मतवाला नाम की जो पत्रिका यह कहां से निकलती थी? कलकत्ता से। तो यह इसके लिए सही सही युग में यह मतवाला जो पटना लिखा हुआ है यह पूरी तरह से गलत है। सही क्या है आपके लिए? कलकत्ता। और विशाल भारत तो कलकत्ता से निकलता था। आगे देखते हैं, इनमें से गलत जोड़ा छांट कर अलग कीजिए। प्रभा बालकृष्ण शर्मा नवीन, गलत जोड़ी जोड़ा जो है उसको छांटना है, आपको अलग करना है। प्रभा बालकृष्ण शर्मा नवीन, देवनागर उमापति दत्त शर्मा, हंस मुंशी प्रेमचंद और मर्यादा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो ये जो आखिरी जो ऑप्शन है मर्यादा आचार्य रामचंद्र शुक्ल, यह क्या है? गलत जोड़ा है, क्योंकि मर्यादा के संपादक कौन थे? कृष्णकांत मालवीय जी थे। मर्यादा के संपादक थे कृष्णकांत मालवीय। चौंतीसवां प्रश्न, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन कब संभाला? उन्नीस सौ एक ईस्वी, उन्नीस सौ दो ईस्वी, उन्नीस सौ ईस्वी और उन्नीस सौ तीन ईस्वी। तो सरस्वती पत्रिका शुरू हुई थी उन्नीस सौ ईस्वी में, इसके प्रथम संपादक थे चिंतामणि घोष और आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने उन्नीस सौ तीन ईस्वी में सरस्वती पत्रिका का संपादन शुरू किया। इनमें से कौन सी पत्रिका छायावाद की समर्थक थी? पहला है सुधा, दूसरा है माधुरी, तीसरा है मर्यादा और चौथा है हंस। तो ये जो माधुरी जो ऑप्शन है यह सही है। माधुरी जो पत्रिका है वह छायावाद की समर्थन थी। इसके बाद विशाल भारत किस कवि के प्रति बहुत अनुदार था? विशाल भारत हरिवंश राय बच्चन, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और जयशंकर प्रसाद। तो जो विशाल भारत पत्रिका है वह सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के प्रति अच्छा दृष्टिकोण नहीं रखता था, मतलब यह उसके प्रति उनके प्रति अनुदार था। सैंतीसवां, हिंदी भाषा का संस्कार और परिमार्जन किस पत्रिका के माध्यम से हुआ? मतलब किस पत्रिका ने हिंदी भाषा को परिमार्जित किया, परिनिष्ठित किया, शुद्ध किया, परिमार्जित किया, है ना, और उसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से मतलब उसका वो किया, निर्माण किया, सृजन किया, जिसको आज हम यूज करते हैं। तो हिंदी भाषा का भाषा का संस्कार और परिमार्जन किस पत्रिका के माध्यम से हुआ? माधुरी, सरस्वती, हंस अथवा इंदु। तो इसका उत्तर है सरस्वती और इसका पूरा श्रेय जाता है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी को। ठीक है। इसके बाद इनमें से भारतेंदु युग की पत्रिका कौन सी है? भारतेंदु युगीन पत्रिका इंदु है कि हंस है कि कवि वचन सुधा है कि मर्यादा है? आपको मालूम है कि भारतेंदु जी का यह जो पत्रिका है यह कवि वचन सुधा, इसका सही उत्तर है कवि वचन सुधा। इसके संपादक थे भारतेंदु हरिश्चंद्र। इनमें से महात्मा गांधी के संपादन में निकलने वाला पत्र कौन सा था? देश, हिंदी नवजीवन, कर्मवीर और आज। तो इसका उत्तर है हिंदी नवजीवन। हिंदी नवजीवन के संपादक थे महात्मा गांधी। माखनलाल चतुर्वेदी के संपादकत्व में निकलने वाला पत्र कौन सा था? जागरण, मतवाला, कर्मवीर और समन्वय। इसका उत्तर है कर्मवीर। इसका उत्तर क्या है? कर्मवीर है। इनमें से कादम्बनी के संपादक कौन थे? कादम्बनी नामक नामक पत्रिका निकलती थी, उसके संपादक कौन थे? मुंशी प्रेमचंद, राजेंद्र यादव, राजेंद्र अवस्थी अथवा अज्ञेय। तो कादम्बनी के संपादक कौन थे? राजेंद्र अवस्थी जी थे।
कमलेश्वर कमलेश्वर नाम के बहुत बड़े राइटर हैं। ये किस कहानी पत्रिका के संपादक थे? सारिका, कथा भारती, निहारिका और सरिता। तो कमलेश्वर जो है सारिका के संपादक थे। कितने पाकिस्तान नाम का इन्होंने उपन्यास लिखा हुआ है और राजा निर्बंसिया इनकी प्रसिद्ध कहानी है कमलेश्वर जी की। इसके बाद और जो उसको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला हुआ है कितने पाकिस्तान को, वो किताब आपको जरूर पढ़नी चाहिए। इसके बाद तैंतालीसवां है, डॉक्टर धर्मवीर भारती किस साप्ताहिक के संपादक रहे? साप्ताहिक हिंदुस्तान, वर्तमान साहित्य, नंदन अथवा धर्मयुग। तो इसका उत्तर है धर्मयुग। इनकी जो प्रसिद्ध कृति है वह क्या है? गुनाहों का देवता इनका उपन्यास है और अंधा युग इनका गीति नाट्य है धर्मवीर भारती जी का, और सूरज का सातवां घोड़ा भी इनका उपन्यास है। तो इस प्रकार बहुत से बेहतरीन किताबें इन्होंने हिंदी साहित्य को दिया है। इसके बाद राजकमल प्रकाशन की कौन सी पत्रिका डॉक्टर नामवर सिंह के संपादन में प्रकाशित होती थी? राजकमल प्रकाशन की है प्रकाशन समाचार, आलोचना, समीक्षा और पराग। तो इसका उत्तर है आलोचना। इसका उत्तर क्या है? आलोचना है। जयप्रकाश भारती किस बाल पत्रिका के संपादक थे? नंदन, पराग, रविवार अथवा दिनमान। इसका उत्तर है नंदन। बचपन में हम सब ये किताबें पढ़ते थे, नंदन, पराग इत्यादि। तो जो जयप्रकाश प्रकाश भारती जी जो है नंदन नामक बाल पत्रिका के संपादक थे। निराला इनमें से किस पत्रिका से नहीं जुड़े थे? मतवाला, सुधा, समन्वय और जागरण। तो इसका उत्तर है जागरण से नहीं जुड़े थे। सैतालीसवां प्रश्न है, उदयन शर्मा किस पत्रिका के संपादक रहे? रविवार, वर्तमान, धर्मयुग अथवा आलोचना। इसका उत्तर है रविवार। इसके बाद जहां पर समझाना है वहां पर मैं समझाता हूं, बाकी ये सब बातें क्या है याद करने के लिए आपको याद करना है। बता चुका हूं कि कौन सी पत्रिका कहां से निकलती थी, पहली बार कब निकली, उसके संपादक कौन कौन थे और किस स्थान से वह निकलती थी, यह सब आपको ध्यान में रखना है। अड़तालीसवां जो प्रश्न है वह है, राजेंद्र यादव दिल्ली में किस पत्रिका का संपादन करते थे? हंस, कर्मयोगी, अक्षर और भाषा। तो यह हंस का संपादन करते थे। किस पत्रिका का संपादन करते थे? हंस का संपादन करते थे। और इन्होंने बहुत ही बेहतरीन उपन्यास सारा आकाश जैसा उपन्यास हिंदी साहित्य को दिया है। ठीक है। इसके बाद उनचासवां जो प्रश्न है वह है, धर्मयुग कहां से प्रकाशित होता था? जिसके धर्मवीर भारती जी इसके संपादक थे। दिल्ली से, पटना से, मुंबई से या फिर आगरा से। तो यह धर्मयुग प्रकाशित होता था मुंबई से।
कर्मवीर का प्रकाशन कहां से होता था? कर्मवीर का प्रकाशन किस शहर से होता था? इंदौर से, जबलपुर से, भोपाल से कि धौलपुर से? तो कर्मवीर नामक पत्रिका का प्रकाशन होता था जबलपुर से। तो इस तरह हमने देखा कि हिंदी के जो प्रमुख पत्र पत्रिकाएं हैं कहां से प्रकाशित होती थी, उनके संपादक कौन थे और कब उस शुरू हुआ और किस स्थान से वह जुड़ा हुआ था। तो यदि आज का यह एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के जरूर बताएं। लेकिन यह मेरा पहला प्रयास है, तो आपसे मेरी गुजारिश है कि आप जरूर बताएं कि मैं इसमें क्या और अच्छा कर सकता हूं, क्या कमी रह गई, क्या अच्छा लगा और क्या कमी रह गई। इसको अपने मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करें ताकि अधिक से अधिक छात्र मेरे चैनल से C U E T P G Hindi exam में सफल हों और देश के प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय में प्रवेश लें। तभी मेरा प्रयास सार्थक होगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।